जब सावन का महीना ख़त्म हो जाता है और भादों का महीना चल रहा होता है, खरीफ की फसल की कटाई शुरू हो जाती है। और अगर खाने की बात की जाए तो पर्सनली मुझे दो चीज़ें बहुत पसंद हैं। उनमें से एक तो है कचरी की चटनी और दूसरी है ग्वार की फली। तो ये देखिए मेरे टेरेस गार्डन में जो ग्वार के पौधे लगे हुए हैं उनमें भी जो है फलियां आ गई हैं और आज हम इन्हीं ग्वार की फलियों को हार्वेस्ट कर रहे हैं। ये देखिए जो ग्वार की फली होती है इस तरह से गुच्छों में लगी होती हैं। जो गांव में रहने वाले लोग हैं वो तो अभी तक कई बार बना के खा चुके होंगे, लेकिन शहरों में ये बहुत कम देखने को मिलती हैं। तो आज हम बहुत ही सिंपल और साधारण तरीके से desi ghee में gwar ki fali ki sabji बनाएंगे। नमस्कार, राम राम। Bahala ki rasoi में आप सभी व्यूवर्स का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम बहुत ही सरल और आसान तरीके से पारंपरिक रूप से जिस तरह से gwar ki fali ki sabji हमारे यहाँ बनाई जाती है उसी को हम बनाएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर एक लाइक कर दीजिए। ये खाने में बहुत ही लाजवाब तो होती है, साथ में सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ग्वार की फली ले रहे हैं। ये मैंने खेत में से डायरेक्ट लाई हुई फलियां हैं। तो अगर आप कई बार दुकान से ख़रीदते हैं तो आपको साफ़ करी कराई फली मिल जाती है, लेकिन अगर आप खेत से डायरेक्ट तोड़ते हैं तो इस तरह से गुच्छों में जो है वो हमारी फलियां होती हैं। और इनके आगे से हम इस तरह से नाकू हटा लेंगे चाकू से थोड़ा थोड़ा, और आप चाहें तो इसको हाथ से डायरेक्ट भी तोड़ सकते हैं। और नीचे से जो फली है उसको इस तरीके से हम कट कर लेंगे। सभी फलियों को धीरे धीरे हम क्या करेंगे, साफ़ कर लेंगे। पहले आपके घर में जितने सदस्य हैं आप उस हिसाब से फली ले सकती हैं। चार से छः लोगों के लिए आधा किलो फली जो है वो पर्याप्त होती है। अगर आप दो लोग हैं तो आप ढाई सौ ग्राम फली बना सकते हैं। तो जितनी फली आपके पास हो, जितने आपके घर में सदस्य हो, आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने फलियों को इस तरह से डंठल से अलग कर लिया है। सभी गुच्छों को मैं इस तरह से साफ़ कर लूँगी। सभी फलियों के पहले ऊपर से नाकू हटा लूँगी और फिर नीचे से मैं इनको कट कर लूँगी। तो अभी बहुत ही लंबी लंबी एकदम कच्ची और हरी फलियाँ आई हुई हैं और अभी सीजन है तो ये साल में एक ही बार लगती हैं। और ये देखिए मैंने सारी फली इसी तरीके से जो है वो साफ़ कर ली है। अब इनको क्या करेंगे हम एक बड़े बर्तन में डाल के इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे। ये सारी फलियां मैंने इस बड़े बाउल में डाल ली हैं और अब हम इसको क्या करेंगे, साफ पानी से दो बार अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इनका जो भी मिट्टी धूल है वो निकल जाए। तो इस तरह से पानी डाल के साफ पानी में इनको हाथ डाल के इस तरीके से अच्छे से रगड़ रगड़ के दो बार वॉश कर लेंगे। और अब हम इन सभी फलियों को कुकर में डाल लेंगे।
ये देखिए, अब इसमें इतना पानी ऐड करेंगे कि फली जो है हमारी वो डूब जाए, यानी कुकर में सीटी आराम से आ जाए और सारी फलियाँ पानी में डूब जाए। अब इसमें हम दो चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। इससे जो फली है उसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट में भी अच्छी लगेंगी। उबालते समय यहाँ पे हमें एक बात ध्यान रखनी है कि फलियों को ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है, ये बहुत जल्दी गल जाती है, इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ एक सीटी लगवाएंगे और एक सीटी में ही जो हमारी फली है वो गल के तैयार हो जाएगी। एक सीटी में ये पक जाती है। जब तक कुकर में सीटी आएगी, मैं यहाँ पे एक डंठल लहसुन ले रही हूँ और इसको मैंने छील लिया है। ये देखिए, सारी कलियाँ जो है वो मैंने छील के रख ली हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा अदरक लहसुन कूटने वाली खरल होती है उसमें सभी लहसुन की कलियों को पीस लेंगे। इसको हम बारीक चटनी की तरह हमको पीसना है। तो इससे क्या होता है, जो हमारी फली है उसकी खुशबू और उसका टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छा आता है और ये बहुत टेस्टी लगता है फली की सब्ज़ी में लहसुन की चटनी। तो जो है नमक मिर्च हम इसमें डायरेक्ट ना ऐड करके इस तरह से लहसुन की चटनी बना के और फिर ऐड करेंगे। अब इसी में हम क्या करेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची, तीखी वाली लाल मिर्ची है ये, आप चाहें तो साबुत मिर्ची भी ले सकते हैं, और एक चम्मच नमक यहाँ पे लेंगे। एक चम्मच नमक हम पहले डाल चुके हैं, तो आप कम रखें क्योंकि ज़्यादा फली में नमक अच्छा नहीं लगेगा, तो शुरुआत में कम रखें। अगर आपको लगता है कि बाद में नमक कम है या मिर्च कम है तो आप और ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, लहसुन को पीस कर नमक मिर्च के साथ इस तरह से चटनी बना लेंगे और इस चटनी को हम क्या करेंगे, हमारी फलियों में ऐड करेंगे। फली जो है वो एक सीटी आ गई थी, मैंने बंद कर दिया था और ये देखिए कुकर की भाप निकल चुकी है। अब हम खोल के देख लेते हैं। ये देखिए हमारी जो फली है ये गल कर तैयार हो चुकी है, पक चुकी है और हमको इनको इतना ही पकाना है, ओवर कुक नहीं करना है। अब इनका जो पानी है फलियों का वो स्ट्रेन कर लेंगे। ये देखिए आप क्लियर देख पा रहे होंगे, जो फली है वो बहुत ही अच्छा उनका कलर आ गया है। हल्दी की वजह से बहुत सुंदर कलर इन पे आ जाता है और उबल चुकी है ये, ना बहुत ज़्यादा ओवर कुक हुई है और ना ये कच्ची है, तो ये बहुत अच्छी पक के तैयार हो गई है। सारा पानी इस तरीके से इनका स्ट्रेन कर लेंगे और पानी स्ट्रेन करने के बाद एक बाउल में इनको डाल लेंगे।
ये देखिए, अब इनमें क्या करेंगे हम, कुछ मसाले ऐड करेंगे ताकि जो हमारी फली की सब्ज़ी है वो टेस्टी बने और अच्छी लगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इनके अंदर एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और साथ में जो हमारी चटनी जो हमने बना के अभी तैयार की थी लहसुन की और लाल मिर्ची और नमक की, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। जो हमारे पारंपरिक तरीके से फ्रेंड्स फली की सब्ज़ी है उसमें छोंक नहीं दिया जाता था और हम इसमें नमक मिर्च ऐसे ही मिला के ऊपर से इसमें हम desi ghee डाल देते थे, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए इसको desi ghee में थोड़ा सा हल्का सा फ्राई करेंगे हम इनको। तो सबसे पहले जो चटनी है इसको हाथों से इस तरह से अच्छे से सभी फलियों में मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथ से आपको मिक्स करना है और ये देखिए इस तरह से मिक्स हो जाएंगी। अब हम कढ़ाई गैस पे रखेंगे और इसमें तीन चार चम्मच है वो घी की ऐड कर देंगे। desi ghee यहाँ पे लेंगे, बहुत टेस्टी लगता है। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर जो फली है gwar fali ki sabji वो desi ghee में ही बनती है, तो ये बहुत अच्छी लगती है इसमें। अब इसके अंदर हम एक पिंच हींग डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पे हम एक table spoon जीरा ऐड कर देंगे। सिर्फ हींग और जीरा ही डालना है आपको, प्याज वगैरह कुछ भी नहीं डालने की ज़रूरत है। अब हम इसमें ये फली जो है हमने ऐड कर देंगे और इस तरह से इनको हल्के हाथ से टॉस करते हुए मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट इनको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आपको छोड़ देना है चलाते हुए इस तरह से। और जो हमारी फली की सब्ज़ी है ये बनकर तैयार हो गई है और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इसकी खुशबू इतनी शानदार आ रही है और ये बहुत अच्छी लगती है। आप इसे बाजरे की रोटी के साथ चाहें तो ये गेहूं की रोटी के साथ, छाछ के साथ, लस्सी के साथ, जिस किसी के भी साथ आप खाना चाहें, कचरी की चटनी के साथ आप इसे बना सकते हैं और खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। साथ में ये हेल्दी भी है, सीजनल सब्जी है, तो आपको ज़रूर बनानी और इसे खानी चाहिए।